भारत जोड़ो यात्रा की यूपी में एंट्री, टिकैत का मिला साथ। जाटलैंड में दशकों से सुस्त congress में जान फूकेंगे राहुल। कन्याकुमारी से कश्मीर तक के लिए निकली congress की भारत जोड़ो यात्रा मंगलवार को उत्तर प्रदेश से एंट्री करेगी। राहुल गांधी दिल्ली के कश्मीरी गेट इलाके में स्थित हनुमान मंदिर से पदयात्रा कर दोपहर में गाजियाबाद के लोनी बॉर्डर से यूपी में दाखिल होंगे। इस दौरान congress महासचिव प्रियंका गांधी भी उनके साथ तीन दिनों तक यात्रा में शामिल रहेंगी। राहुल को यूपी में किसान नेता राकेश टिकैत का साथ तो मिला, लेकिन विपक्षी दल के नेताओं का सिर्फ आशीर्वाद ही मिल सका है। उत्तर प्रदेश में भारत जोड़ो यात्रा 130 किलोमीटर का सफर तय करेगी और पश्चिमी यूपी के तीन जिलों से गुजरेगी। जाटलैंड में सालों से सुस्त पड़ी congress में राहुल गांधी जान फूंकते नजर आएँगे। अपने तीन दिनों की यात्रा में यूपी के तीन लोकसभा सीटें और 11 विधानसभा क्षेत्र की साधने की कवायद करेंगे। पदयात्रा गाजियाबाद, बागपत और शामली जिले की 11 विधानसभा क्षेत्र से गुजरेगी। भारत जोड़ो यात्रा पश्चिमी यूपी के तीन जिलों से गुजरेगी, लेकिन पार्टी ने प्रदेश भर से लोगों को बुलाया गया है। congress ने पार्टी के नेताओं, पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के अलावा प्रमुख विपक्षी दलों के नेताओं और छोटे दलों के प्रतिनिधियों को भी यात्रा में शामिल होने का न्यौता दिया है। congress की कोशिश है कि यात्रा के जरिए सूबे में अपनी ताकत दिखाने के साथ ही विपक्षी एकता का अवसर भी इसे बनाया जाए, लेकिन विपक्षी दलों का साथ नहीं, सिर्फ आशीर्वाद ही मिला है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भारत जोड़ो यात्रा के लिए राहुल गांधी को बधाई दी है। उन्होंने एक पत्र भेजकर कहा है, उम्मीद है कि ये यात्रा अपने लक्ष्य को हासिल करेगी। बसपा प्रमुख मायावती ने लिखा है कि यात्रा में शामिल होने के लिए मिली चिट्ठी के लिए राहुल गांधी को धन्यवाद देती हूँ। आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी ने भी अपना व्यस्तता का हवाला देकर भारत जोड़ो यात्रा से किनारा कर लिया है। सुभासपा के प्रमुख ओम प्रकाश राजभर ने भी यात्रा में शामिल होने के लिए किसी तरह का कोई बयान नहीं दिया। भारत जोड़ो यात्रा में सामाजिक संगठन से जुड़े हुए लोग और किसान संगठन को भी न्योता भेजा गया है। congress के राष्ट्रीय सचिव और यूपी प्रभारी प्रदीप नरवाल ने बताया कि भारत जोड़ो यात्रा को समाज के सभी वर्गों का समर्थन मिल रहा है। ऐसे में किसान नेता राकेश टिकैत भी यात्रा का स्वागत करेंगे। किसान यूनियन के कार्यकर्ता यात्रा का समर्थन किया है। इस तरह से जाटलैंड और किसान बेल्ट में राकेश टिकैत के साथ आने से congress के हौसले बुलंद है। उत्तर प्रदेश में भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी के साथ congress महासचिव प्रियंका गांधी भी पदयात्रा करती हुई नजर आएंगी। प्रियंका गांधी यूपी की प्रभारी है, इसलिए राहुल गांधी के साथ सुबह में चारों दिन वो पदयात्रा करेंगी। प्रियंका इससे पहले भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ मध्य प्रदेश और राजस्थान में पैदल चल चुकी है, लेकिन अब उनके यूपी में भी भाई बहन एक साथ पदयात्रा कर सियासी माहौल बनाते हुए नजर आएंगे। इसीलिए राहुल और प्रियंका के एक साथ पोस्टर लगाए गए हैं। यूपी के कुल 75 जिलों में से महज तीन जिलों से भारत जोड़ो यात्रा निकलेगी, लेकिन इस दौरान राहुल राजनीतिक समीकरण साधते हुए नजर आएंगे। यूपी में यात्रा की शुरुआत गाजियाबाद जिले की लोनी विधानसभा से होगी, जो गाजियाबाद लोकसभा का हिस्सा है। राहुल गांधी 3 जनवरी को सभा को संबोधित करेंगे और अगले दो दिन यूपी की राजनीति के लिहाज से सबसे अहम बागपत और शामली में बीतेंगे।
जाटलैंड के नाम से पहचान रखने वाले पश्चिम यूपी में congress की काफ़ी लंबे समय से राजनीतिक पकड़ मज़बूत नहीं हो रही है। गाजियाबाद में 2004 में आखिरी बार congress के सांसद सुरेंद्र गोयल बने थे। उसके बाद से bjp का कब्जा है। 2004 में भी congress ने आरएलडी से गठबंधन करने के बाद जीता था और उन्नीस सौ चौरासी के बाद ये जीत मिली थी, लेकिन उसे संभाल कर नहीं रख सकी। बागपत लोकसभा में साल उन्नीस सौ छियानबे में आखिरी बार चौधरी अजीत सिंह ने congress के टिकट पर चुनाव लड़कर जीत दिलाई थी। उसके बाद वो लगातार आरएलडी से चुनाव लड़ते रहे। शामली ज़िले की कैराना लोकसभा सीट पर congress से आखिरी बार उन्नीस सौ चौरासी में अख्तर हसन सांसद रहे हैं। इस तरह गाजियाबाद में चौदह साल, बागपत में सत्ताईस साल तो कैराना में उनचालीस साल से congress को अपनी खोई ज़मीन नहीं मिल सकी है। अब भारत जोड़ो यात्रा में congress को जाटलैंड के बड़े किसान संगठन बाकियों का साथ मिलने से कुछ उम्मीद जगी है। congress ने यूपी में भारत जोड़ो यात्रा के बहाने राजनीतिक और सामाजिक समीकरण साधने का प्लान किया है। इसी कड़ी में अति पिछड़े वर्ग के अलग अलग जाति के नेताओं और संगठन के लोग राहुल गांधी के साथ पदयात्रा में शिरकत करेंगे। इसे लेकर पार्टी नेता अनिल यादव ने बताया कि अति पिछड़ी जातियों के जितने भी संगठन के नेता हैं, उन्हें भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने के लिए निमंत्रण भेज दिया गया है। राजभर, पाल, कुशवाहा, नाई, बंजारा, कुर्मी, मलाहा, कश्यप, सैनी, शाक्या, चौहान सहित अति पिछड़ी जाति के नेता राहुल गांधी के संग पहली कतार में चलेंगे। राहुल गांधी से अति पिछड़े वर्ग के नेता अपनी समस्याएँ और मुद्दों पर बात करेंगे। भारत जोड़ो यात्रा में दलित और आदिवासी समुदाय के लोग भी राहुल के साथ पदयात्रा करेंगे। इसके अलावा सिविल सोसाइटी और सामाजिक संगठन से जुड़े हुए लोग भी शिरकत करेंगे तो साहित्यकार और बुद्धिजीवियों भी शामिल होंगे। उत्तर प्रदेश के जिला गाजियाबाद के लोनी बॉर्डर से भारत जोड़ो यात्रा एंट्री करेगी। इसके बाद चार जनवरी को बागपत, पाँच जनवरी को शामली और छह जनवरी को कैराना से होकर हरियाणा के सोनीपत ज़िले में प्रवेश में कर जाएगी। छह जनवरी से दस जनवरी तक भारत जोड़ो यात्रा हरियाणा में रहेगी। इसके बाद ये यात्रा 11 जनवरी को पंजाब में प्रवेश करेगी और एक दिन के लिए 19 जनवरी को हिमाचल प्रदेश से भी गुजरेगी। भारत जोड़ो यात्रा 20 जनवरी को जम्मू कश्मीर में प्रवेश करेगी और फिर 30 जनवरी को राहुल गांधी तिरंगा फहराकर समापन करेंगे।